तो यहार इस पाय ओर्डर तो मैं रिंग डेट मंगाई थी तो यह चोड़ा हुआ हेलो अब्रीवन नमस्ते आप सभी का स्वागत है आज के नए व्लोग में तो आज मैं कर रही हूं व्लोग और आज का दिन है संडे और यह है मेरा ओट्फिट आप डड़े तो हम लोग जा इसलिदा करें संडे की साम को और नो निकल चुक एं घरसे तो यह बिरीज से मुझे एस लगते हैं कि आधा रएपूर में ब्रह भी जाता हैं कि पुला रैपूर जगम घा जाए तो यहां से इतना उसका रोष्णि दिखता है और उसके पाठ जाओ तो और अच्छे से बात करें मुझा सका नाम नहीं पता है और अभी हम लोग आ गए विए पी रोड में तो यह राम जी का मंदीर है जैस्ट राम तो यह राम मंदी बहुत प्रसीद है राइपूर में तो संडे को यहां भी अच्छी खासी भीड़ होती है लोग आते हैं दर्शन करने के लिए औ मतलब हम लोग ऐसे जगह जा रहे हैं अभी कि भीड़ ना हो मतलब जादा भीड़ भीड़ आक्टे में हम लोग जाना पसंद नहीं कर रहे हैं और यह है व्याइपी रोड तो मुझे व्याइपी रोड प्रस्टनली बहुत पसंद है क्योंकि यहां हरा भरा है हर तरह अरा आप गारी चला के जा सकते हो और लांग टार के बहुत अच्छा है तो बहुत मजाता है इस रोड में तो हम लोग जाने का प्लान था नया राइपूर तो आगे देखते हैं वह प्लान सक्सेस होता है एकिनी और मौसम खराब हो रहा है यहां पे तो ऐसे लग़ा था पूल की बुन्दाबादी यह सुरू हो गई थी तो अभी हम लोग पीछे जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं और वह बता हूं तो जा रहे हैं वीड़ो बनाने के लिए मन कर रहा है इसलिए और यहां पे मैं अपने बाल को सही करते हुए क्यूंकि मेरे बाल जीतरे बीतरे ह हो गए थे और यह है हमारा एरपोर्ट रैपबूर का स्वामिवे का नन तो देखेंगे कभी मौका मिलेगा तो जरूर रहेंगे इस एरपोर्ट में और प्लेन में उड़ो के जाएंगे और यह तलाब है यह कोई गां है उसका तो अभी हम लोग आ गये हैं एरपोर्ट के ब तो यह जो आपको वाल दिख रहा है इसके पीछे एरपोर्ट का रनवे है और हम लोग अभी जो खड़े है वह भी रनवे है पर यह अधा बंद है और मेरे ख्याल तक यहां आना भी बंद हो जाएगा क्योंकि आजू बाजू ना वाल खड़े कर रहें तो मेरे ख्याल तक स मैं फोटो खिच रहें और फिर से मैं अपने बाल यहां पे सही करते हुए तो हवा इतनी तेज चली थी ना कि मेरे बाल पर जीतर बीतर हो जा रहें और मैंना मास्क के अंदर से कुछ बात कर दी तो आवास क्लियर नहीं आ रही थी तो इसलिए मैं इसको म्यूट कर दी तो अब हम लोग निकार रहें यहां से क्योंकि यहां पर सुरू हो गई थी बारिश हलकी फुलकी और यहां कहीं भी सैड नहीं है कि आप जाके खड़े हो जाओ कुछ दिर के लिए तो इसलिए हम लोग सोचे कि क्यों ना यहां से निकला जाए तो हमारे पास रेन कोड भी प्लान था क्योंन है क्योंकि नहीं नहीं वागां प्लान में यहां जा राए तो घर अघर अधाय आधाThe तो हम लोग कभी नहीं हाते हैं, gliख मेरे व्लग नहीं कभी नहीं देखोगी, क्योंकि यहां पर हमारा गाड़ी चोरी हो गया, तप से मुझे बहुत लगता है, वासे गाड़ी मिल गई थी, हैसा नहीं की नहीं मिलती, गाड़ी मिल गई थी, लेकिन मुझे मेरे मैरे जेखा कि पैसा वेस्ट है क्योंकि गाड़ी एक बार गई तो बहुत कामात है और अगर आप गाड़ी ठीक से पार्क नहीं करोगे तो आपकी गाड़ी ऐसे उठा के लिए प्लीस वाले और आप लोग देख सकते हैं ट्राफिक तो रैपूर में भेंगर आज कल ट्राफिक होने लग क्योंकि मैं लगी थी मेरी सिष्टरी लगा है और आते वक्त लेकल हैं और आते हम लोग सब्जी लगया है और हम लोग गए थे नया रापूर रापूर एयर्पोरी तक गये थे हम लोग वहां यूपे थोड़ा बहुत वीड़ो में बनाई ही आपनों कि आगे जाने वाले और थोड़ा घूम के आते क्योंकि मैं भी ने गई हूं आगे तो मेरा मन्था के आगे जाओं पर बारीस होना शुरू हो गई हल्की फिल्की तो हम लोग वापस आगए क्योंकि हमारे पास रेंकोट नहीं था और ज्यादा बारीस में भी भी ना सही नहीं है क्योंकि अभी व्लॉग कर क्या यूद कर दो कोई बात की कभी मैं और जाओंगी तो मैं आप लोग को मिला दूंगी और मेरी जो बाईंजी वो मुझे मेहंदी लगए तो मेरे दोनों हाथ में महंदी लगए तो इक आठ का देती हूँ घू अभी में बैंगर सी क्या लाईए तो निज़त तो अभी सारे तस बज़ रहे हैं तो मैं ना रिल स्लिए पर वीडो गनाई तो रेडियो गई थी और सब जी लाया हैं बता ही ना मैं आप लोग को तो च्या लाई हो मैं आप दिखाऊंगी तो नीचे ना मैं जो बाता है वो बैगन वो छोड़ दी थी नीचे तो मेरी मदरी फिलो बनाई कर मैं गोल भाजी रखिया है अगर मैं कर वर आती हूं तो उसकी ऐसे ती हमिए आप लोग क्या शेयर करूंगी तो बने रहे हैं ब्लॉग में और अभी गुड़ नाइट में आप लोंगो तो भूतियों सर्षी के मैं तो घर के जो कहें नास्त तो पिंडिंगको नियुक्ट थो तो मैं क्या बना रही हूँ वो मैं आप लोगो दिखाती हूँ मैं बना रही हूँ उतवा चाहे में चणड़ा दियू मैं नुटा,ँली मो अगindeer काम भीका श्यूत remember कि अच्छ अच्छ आपनों के लिए व्लॉग लेखे हैं और केमेंट करके बता भी सकते हैं कि आप लोंको कैसा लगता है मेरा व्लॉग और आप मुझे इस्टाग्राम में फोलो कर सकते हैं उसका जो डिटेल हो नीचे दे दूंगी तो ठीक है बने रही है तो कल रात में बार साथ बंद नहीं हुई है हलकी फलकी गेरी रही है कपड़े सुखहे में इदि लोके और चलो में कढाये चड़ा दिये नास्ता बना रही न दिकहाती हो तो अभी में बना तो यह गुड़ वाली चाह है इसलिए थोड़ी काली दिख रही है और एक तरब मैं रख दिए उक्मा बनाने के लिए और यहां पर मैं साफ करूंगे भाजी तो यह गोल भाजी है तो इसे हमनों कर लेकर आए थे साथ में लेकर आए थे पुदिना पत्ता और करी पत्ता तो यहां पर मैं काट पिट के रह लीए प्याज हरी मिर्ची जिसे की में बनाने के यूज कर सको तो इसमें मैं डाल दिए चना डाल और फली और मैं फटा फट उक्मा बना रही हूँ क्योंकि नास्ता करने में लेट हो जाएगा ना तो फिर दिन में खाना का मन ने करता सब्सक्रैणे में चाघ यूज मैं की घृतफ़ा अंच मेंनि अबसे कैनी में बनाने के रहा हो जाएगा जतना उतने करते रहे होет और दिना शोड़ा पनाने के आच्वह क्ग ड़ल्री ने की आपने अपने अगर के हर यहां सइनटाइजर लागते हूं और यहां पर मैं अपना नास्ता लेकि आ गई हूं तो मैं अपने husband का wait कर रही थी कि हो आएंगे तो हम दोनों साथ नास्ता करेंगे तो वो मुझे phone करके बोले कि उन्हें आने में late हो जाएगा क्योंकि वो गए है vaccination के लिए तो उनका जो online booking है vaccination का वो हो नी पा रहा है तो वो direct गए है hospital वैक्सिन लगवाने पर पता नहीं आज भी मिलता है कि नी क्योंकि दो तीन दी से वो जाए रहे थे तो देखते हैं तो इसलिए वो मुझे phone करके बोले कि नास्ता कर लो तो मैं नास्ता कर रही हूं और मैं ना हुक पर भाजी बहुत ही अच्छा होता है health के लिए तो उसके बारे में आप लोग ज्यादा जनकारी के लिए google कर सकते हैं तो जैसे normal हम भाजी बनाते हैं वैसे ही यह भाजी को भी बनाना रहता है तो लसून और सुकी मिर्ची और प्याच चाहिए रहता है इस भाजी को भी जाता है तो यहां पर मैं प्याच को हलका सा फ्राइ कर लोंगी थोड़ा सा प्याच का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा उसके बाद हम भाजी को एट करेंगे तो भाजी को तीन से चार वार अच्छे से धोना पड़ता है क्योंकि ना भाजी में मिट्टी लगे रहती है तो मिट्टी अगर सब्जी में आती है तो अच्छा नहीं लगता है क्योंकि जब हम सब्जी में चम्मच चलाइते है तो खड़ंगवाज आता है तो पथा चलव गाई तो पता चल जाता है कि mogą मिट्टी रहा गई है श्लिए तो पकाई यहाँ पे मैं भाजी को डाल दी हूं अमारी सब्सक्राइब कीमेड़ डेंलें लगणी तो किमेड़ आपकी डालए तो डालए डाले पर मतले में पर यहां परमाइब करने की बाद मैं किमाड़ी घालागी तो अब आप मेरम में तोमक je यह हंकित कर दी हुग और nossa करेंगे टमाटर के पकने का और जो मुंगदार हो पक चुकी है तो टमाटर थोड़ा सा पक जाए इसके बाद हमारी जो सबजी बनके रिड़ो जाएगी तो एक तरह में रगदी हूं कढ़ाई तो इसमें मैं बनाऊंगी मश्रूम तो यह जो मश्रूम की सबजी की रेसिपी तरह महाँ पैसे पर प्रॉब करने के बाद हम इसे थोड़ा फ्राइ कर लेंगे लगाए उसके बाद मैं एसमें आड करूंगी लसून तो लसून को चया से मस्तबारिक चौप करके एड़ करना है और ज्जादा लसून एड़ कीज़ेगा क्योंकि इसमें जो लसुन का फ्ल कर लोंगी तेल में तो प्याज और लसुन डालना है बगार में तो जैसे ही थोड़ा से यह हलका फ्राई हो जाएगा इसमें हम एड़ करेंगे मश्रूम जिसे हम लोग काट के साफ करके अच्छे से धोके मैं रख लिए एक तरब तो थोड़ा सा हलका सा मैं फ्राई होने का व करी हूं तो टमाटर जो है वो गल गया है तो थोड़ा ज़र बार गैस बंद कर दोंगी तो यहां पर जो मश्रूम है उसे मैं एड़ कर दी हूं और अच्छे चमश चला देंगे और इसमें ज्यादा मसाला नहीं पड़ेगा आप लोग डालना चाहाए तो डाल सकते पर मैं ज्यादा मसाला एड़ नहीं करूंगी इसमें तो जो रॉप फ्लेवर है इसका मश्रूम का बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए मैं ज्यादा मसाले या फिर ताम जाम एड़नी करूंगी तो मैं इसमें एड़ करूंगी हलका सा लाल मिर्च धनिया पौडर और हल्दी जीमी आज में पास मिनिट स्रीप धक के पकाऊंगी उसके बाद मैं इसे खोल के तेज आज मैं भूझेंगी जिसे की जो मश्रूम का पानी है ना वो सूख जाए तो यहाँ पर मैं आटा सान रही हूं क्योंकि आज करती हूं रोटी साथ में इस दिन में बना लेती हूं श्राम को नहीं बनाती हूं मैं रोटी और यह जो भाजिये यह हो चुका है तो इसका थोड़ा समय पानी सुखा रही थी लेकिन फिर मैं सोची की मश्रूम ना सुखा सुखा सबजी तो इसलिए मैं बैटा रही कि इसमें थोड़ा सा पानी रहने देती हूं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो मश्रूम है अच्छे से फ्राई हो चुका है और खाने में बहुत टेश्टी लगता है तो आप लोग भी इसको ऐसे कि देख लीजेगा बहुत ही अच्छा लगता है तो यहाँ पर जो रोटी है वो बनके रेडियो के यह नूचे सालू बैगान का सबजी है मौश्रूम की सबजी तयार है और गोल भाजी और मुंग दाल की सबजी भी रेडी है चामाल भी बन गया तो हमारे जो लंच है और जीनार है वो बनके रेडियो चका है तो अब मैं इसे स्रीफ साम को एक बार गरम करूंगी तो अब हम लोग चलते हैं बाहर तो बहार का मौसम तो बहुत अच्छा था ऐसा लग रहा था कि पानी गिरेगा पर पानी उस समय ने गिरा थोड़ी देर बाद गिरा तो यहां पर मैं आप लोग को दिखाती हो हमारे घर के बहुत ही सुन्दर सुन्दर फूल तो हमारे घर में तिन चार रोस आया है तो यह थोड़े सुख जाएंगे ना थोड़े अच्छे से तो मैं इसका जो क्या करती हूं जो डंगाले नो काड़ देती हूं जो इसके जड़के पास रख देती हूं तो फेकती नहीं हुम है और पीले फूल हम लोग को चड़ाने के लिए और यह जो पीला फूल है से क्या कहते ह हैं हम लोग इसको पूजा के लिए यूज कर लेते हैं और बहुत ही बढ़िया मौसम हो रहा है और अब मैं चाहिए नीचे तो मुझे कॉल आया है डिलेवरी वोई का तो मैं बहुत एक्साइटेड हूं आज जो समाना है उसके लिए क्योंकि मैं बहुत दीन से चाहती थी क मेरे पास भी यह समान होना चाहिए तो आज फैनली वो मैं रिसीव करने जा रही हूं जिसे मैं और की थी हमें जो ऑन से और क्या है वो मैं आप लोग को रताओंगी रहसे तो कोई भी समान आता था ना ओनला तो मैं मतलब ऑनला शमान मंगाती थी तो डिलवरी करना था वो म आज मैं खुद गई लेने के लिए कि मैं बहुत एक्साइटेट हूँ इसे खुल ले के लिए तो मैं नीचे गई थी और नीचे से मैं समान लेकर जा रही हूं उपर तो क्या है मैं आप लोगों को दिखाऊंगी और आपी लोगों के साथ मैं इसका उन्बॉक्स करूंगी तो चलिए इसे फटा फटा अन्बॉक्स करते हैं सबसे पहले इसे करेंगे हम सेनेटाइज क्योंकि सेनेटाइज करना बहुत जरूरी है अभी कोवीड खतम नहीं हुआ और मेरा महंदी दिखाना भूल गई थी बहुत अच्छा कलर आया था महंदी को और बहुत अच्छा मैं अलग से बनाऊंगी यह कैसा है क्या है थोड़े दिन यूज करके और इसका जो प्राइज है वह हजार उपई है ज्यादा महंगा नहीं है तो यह रिंग लाइट है छोटे सा इसका और इसे कैसे लगाना कैसे इसको पूरा असेंबल करना वह सब मेरे हजबन करेंगे क्य तो मैं दी थी पर समझ में आ रहे था कैसे करना है क्या करना है और कुछ-कुछ जो इसका जो असेंबल करने का तरीका है वो तो मैं यूटूब से देख देखके बता रही थी में रहे थी क्योंकि मुझे और उनको समझ में नहीं आ रहा था तो यह है हमारा रिंग लाइट अश्चा है और अभी बरसाथ हो रहा है और हम लोग कर रहे हैं लंस साथ में और यह जो व्लॉग है नहीं पर खतम करूंगी क्योंकि व्लॉग बहुत लंबा हो गया है तो आई योप आप लोगो अच्छा लगओ यहां तक देखा है व्लॉग अच्छा लगए तो लगा लिए कि जरूर बताईएगा तो हमारा लंस देख सकते हैं आप लोग तो आज कर जो व्लॉग है मैं यहीं पर खतम करती हूं आप लोग को मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में बाबाव